नमस्कार दोस्तों लखन उसंडी ब्लाग में आपका स्वागत है हम लोग आये हैं अभी पावडा का मेला जो नारानपूर से लगभग 35 किलो मेटर की दूरी पर है अभी हम लोग मेला का पूरा कवर करेंगे आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे क्या-क्या मिलता है और यहाँ यह है टिकूर से बना हुआ मिठाई है देखा जाते बस्तर स्वीट्स के रूप में भी इसको जानते हैं यह है चाटी भाजी कित तक आई है दस रुपए का मिल रहा है साइड आपको मिठाई की दुकाने लगी हुई है यह नट्डा दस रुपए का मिलेगा आप लोगे को इस साइड आपको खिलोंने भी मिलेंगे यह पुल्की है खित्ता काई भी हा यह जिली का दस रुपए का यह आपको दस रुपे कमिलेगा भाई यहां पर आपको मिठाई मिलेंगे मिर्च भजिया आलू भजिया और यह जलीवी की दुकाने भी लगी हुई है इधर आपको सुर्फ फंस्षी की दुकाने मिलेंगे तो हम लोग अभी दर चलेंगे इधर क्या कुछ देखने को मिलता है ऊपको देशी करेला किता भागा है यह 20 रुपया में आपको मिलेगा चलो इधर आगे आपको दिखाता हूं यह सेमर कांदा कैसे दे रहे और दस और यह देख सकते आप छोटा बैगान है छोटा छोटा बहुत ही स्वाधिश लगता है यह खाने में आप लोग को मैं चन्ना बूट दिखांगा यहां चन्ना बूट भी मिल रहा है मेले में एक कैसा चन्ना बूट दे रहे हो यह है दस रुपे का इस साइड आपको प्लास्टिक के बरतन मिलेंगे ऐसा पत्ता को भी दे रहो भी है यह आपको दस रुपे नग मिलेगा यहां पर फुलग भी भी है दस रुपे किलो दोस्तों यहां पर दस रुपे किलो में मिल रहा है दोस्तों यहां पर घर में उगाया हुआ आलू आपको देखने को मिलेगा कैसा है आलू यह 20 रुपे में आपको आलू मिल रहा है दोस्तों यह मिठाई चावाल का बनता है इसको आसा बोलते हैं आसा ना और इधर आपको समोशे और मिर्च भेज़ा देखने को मिले हैं अब बस्तर बेर की ओर चलूँगा आपको बस्तर बियर दिखाऊंगा लोग कितना चाव से यहां पर पीते हैं बस्तर बियर को यह है लांदा पहुंचाता है गर्मी में ज्यादा इसको पीते हैं तो गैस आपको मेले कपूल एक्सप्रोड करा दिया हूं आसा करता हूं आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना मिलेंगे नेक्स वीडियो में झाल झाल